एक डच मूवी जिसमें एक स्टुडेंट को अपनी टीचर से प्यार हो जाता है और ये स्टुडेंट अपनी टीचर को पाने के लिए किस हद तक जाता है देखेंगे हम इस मूवी मूवी के लीड रोल में 30 साल की एक लाना नाम की टीचर हैं लाना इस स्कूल में 10 तक के बच्चों को डच लेंगवेज बढ़ाती हैं लाना ने आज क्लास में टेस्ट रखा हैं वो टेस्ट पेपर सभी स्टुडेंट्स में डिस्ट्रिबूट कर रही हैं और सभी को टेस्ट के रिलेटेड इंस्ट्रक्शन पास करती हैं टेस्ट पेपर डिस्ट्रिबूट करने के बाद में लाना अपनी चेर पे बैठ जाती हैं और अपने काम में बिजी हो जाती हैं तभी वो देखती हैं कि उसके सामने चेर पे बैठा एक लड़का इस class में अभी नया आया होता है और वो उसको घूर रहा होता है Lana की नजर इस नए student पे पढ़ती है और वो उस student को अपने आपको घूरते हुए पकड़ लेती है लेकिन ये student अभी भी Lana को घूर रहा होता है Lana फिलाल के लिए इसको इग्नॉर करके फिर से अपने काम में बिजी हो जाती है लेकिन ये student अभी भी इस teacher को घूर रहा होता है और test देने में कोई interest नहीं दिखाता है Lana थोड़े गुसे की नजर से उस student को देखती है लेकिन फिर अपने काम में बिजी हो जाती है स्कूल के बाद में Lana अपनी डॉटर को दूसरी स्कूल से पिक करती है और जब वो कार को स्टार्ट कर रही होती है तो वो देखती है कि सामने वो नया student अपने डॉगी के साथ घूम रहा होता है Lana उसको ध्यान से देखती है Lana की बेटी मॉम को घर चलने के लिए कहती है तो Lana कार स्टार्ट करती है और फाइनली उस student पे नजर मारते हुए घर की तरफ चली जाती है नेक्स डे क्लास में एक student क्लास में सब के सामने अपनी स्पीच दे रहा होता है तो पीचे की बेंच पे बैठी दो लड़किया हसने लग जाती है तो Lana उन दोनों लड़कियों को अपने फोन से खेलने के लिए मना कर देती है और कहती है कि फोन मेरे हवाले कर दो वो लड़की फोन लाना को लाके दे देती है और जाते समय लाना को गाली बोलती हैं तो लाना कहती है कि क्या बोला तुमने तो वो स्टुडेंट बोलती है कि बहरी हो क्या तो लाना कहती है कि मुझे पता है कि तुमने मुझे पिच बोला है लंच ब्रेक में लाना जब कॉफी पी रही होती हैं तो वो देखती हैं कि नीचे वही लड़का उस लड़की को जिसको क्लास से बाहर निकाल दिया था उसके साथ वो बत्तमी जी कर रहा हैं वो उसका बैग खाली कर देता एं और उसकी साइकल को फेक देता हैं ऐसा लग रहा कि उस लड़के का नाम बैनी है और वो कहती है कि मुझे नहीं लगता कि उस लड़के में कोई प्रॉब्लम है वो बिल्कुल नॉर्मल है अना को जब ये पता चलता है कि बैनी बिल्कुल नॉर्मल है तो वो स्कूल की छुटी के बाद में बैनी को कहती है कि मुझे तुम से बात करनी है और वो बैनी को एक खाली classroom में ले जाती है वो बैनी को बैठने के लिए बोलती है बैनी ने अभी अभी school join किया था इसलिए लाना उससे पूछती है कि तुमें यहां पे कैसा लग रहा है और तुम्हें school पसंद आया क्या तो वो कहता है कि हाँ okay है तो लाना पूलती है कि तुम अपने classmate के साथ खुलते मिलते नहीं हो कोई problem तो नहीं है तो बैनी कहता है कि तुम मुझसे क्या चाहती है इस blunt answer से लाना को कुछ समझ में नहीं आया कि वो कैसे react करें तो वो पास से एक chair उठाती है और उसके पास बैठ जाती है और वो कहती है कि मुझे तुमारी चिंता है मैं तुमारी कोई help कर सकती हूँ तो मुझे बताओ और ये कहते हुए लाना अपना हार बैनी के पैर पे रख देती है तो बैनी कहता है कि मुझे सच सच बताओ तुमें चाहिए क्या इस बात पर लाना फिर से बैनी को करेक्ट करती है और कहती है कि तुम गलत समझ रहे हो लास्ट वीक मैंने तुमारे टेस्ट पेपर चेक ये थे तुमारा स्कोर बहुत वीक है मैं एजे टीचर तुमें समझा रही हूँ कि तुमें कोई help चाहिए तो मुझे बताओ लेकिन बैनी हसता रहता है और कहता है कि मुझे सच बताओ तुमें चाहिए क्या जब बैनी बिल्कुल भी नहीं समझता है तो लाना कहती है कि मेरी meeting है मुझे जाना पड़ेगा अब बैनी को सही तरीके से समझाने की लाना की ये कोशिस नाकामियाब रही लाना अपने घर जाके सभी student के score card चेक कर रही होती है तो वो देखती है कि बैनी का score बहुत कम होता है और वो इसी बात को समझाने के लिए बैनी के साथ classroom में गई थी लाना अपने घर में अपनी daughter और अपने husband के साथ रहती है अगले दिन classroom में चुटी के बाद में classroom से सारे student चले जाते हैं तो लाना भी अपना backpack करने लती है और एके करके चीजें अंदर डालने लती है बैक पैक करने के बाद में जब वो classroom से जा रही होती है तो वो देखती है कि वहाँ पर बैनी का bag रखा हुआ है वो बैनी के bag को उठाती है और उसको open करती है open करते हुए वो classroom के बाहर भी देखती है कोई देख तो नहीं रहा और फिर वो बैनी के bag से उसका t-shirt निकालती है और उसको smell करने लती है जिससे हमें पता चलता है कि लाना बैनी से काफी attracted wheel करती है इसलिए वो उसके t-shirt को smell करती है थोड़ी देर बाद में वो बैनी के t-shirt को उसके bag में डाल देती है और वो अचाना की देखती है कि जैसे कोई उसको classroom के बाहर से देख रहा है वो इधर उधर देखती है लेकिन उसको वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है लाना घबरा के bathroom में चले जाती है और अंदर जाके गहरी सांस लेती है लाना bathroom में mirror में देखती है और थोड़ी देर बाद में वहाँ पर पानी पिने लग जाती है और जब वो अपना सर वापस पानी पीकर उपर उठाती है तो वो देखती है कि वहाँ पर बैनी खड़ा है और वो बैनी को बिलकुल भी नहीं रोक रही बैनी लाना को नेक पे किस करता है लेकिन जब वो लाना को लिप्स पे किस करने लगता है तो लाना पीछे हट जाती है वो कहती है कि आज के बाद में ऐसा फिर कभी भी नहीं होना चाहिए ये बात तुम अच्छे से समझ जब लाना जाने लगती है तो बैनी कहता है कि तुम भी तो यही चाहती हो ना तो लाना कहती है कि तुम मेरे स्टुडेंट हो तुम मेरे बच्चे जैसे हो मैं तुमारे साथ अफैर नहीं कर सकती हूँ तुम ये बात क्यों नहीं समझ और ये क कोसिस करती हैं लेकिन बैनी टस से मस नहीं हो रहा था फाइनली लाना को ही नजरे जुकानी पड़े लास के बाद में बैनी चलते चलते लाना के पास आ जाता है और अपने कंदे से उसके कंदे को टच करते हुए कहता है कि मुझे तुमसे मिलना है मुझे तुमसे बात करनी ल पे स्कूल के दो और टीचर आ जाते हैं और ये बात करते-करते रुख जाते हैं।। उन टीचरस के चले जाने के बाद में और कोई आसपास नहीं होने के इस सब नहीं होगा और लग रहा था कि बैनी ने ये सब किया है लाना चारो तरफ देखती हैं लेकिन उसको वहाँ पर कोई भी नहीं मिलता है लाना अपनी डॉटर को लेके वापस घर आ जाती है और जब वो गार्डनिंग कर रही होती है तो उसका हजबेंट पूसता है कि कार में डेंट कैसे लगा लाना फिलाल इस बात को अपने हस्बेंट को नहीं बताना चाहती थी क्योंकि उसको पता था कि अगर वो बताएगी तो बैनी के साथ दूसरी हुई बाते भी उसको पता चल जाएगी इसलिए वो इस बात को अभी के लिए टाल देती हैं नेक्स दे लाना क्लासरूम में सभी स्टुडेंट को एक टेस्ट पेपर देती हैं जिसमें वो उन सभी स्टुडेंट को डच लेंगवेज में इंटरंसिप के बारे में लिखने को कहती हैं और कहती हैं कि आपको इसमें आपकी अपनी फेवरेट पोजिक्शन कमपनी में ज लाना काफी सर्प्राइज होती हैं और क्लास के सभी स्टुडेंट हस्ने लग जाते हैं, तो लाना कहती हैं कि पागल हो गयो क्या, चुप चब मेरी क्लास से बाहर निकल जाओ, लेकिन अब क्लास का महौल थोड़ा खराब हो गया, और क्लास में लाना की कोई बात नहीं सुन रहा है तभी वहाँ पे कोई स्टुडेंट बोर्ड पर डस्टर फेक देता है और सारे स्टुडेंट मिलके वहाँ पे चिलाने लगते हैं तो लाना परहसानों के क्लासरूम से बाहर चली जाती है अगली दिन लाना जब जंगल में जोगिंग कर रही होती है तो उसको ऐसा लग जाती है तभी लाना के घर पे फोन रिंग करता है लाना जब फोन पिक करती है तो दूसरी तरफ से कोई नहीं बोल रहा होता है लाना थोड़ी अपसेट हो जाती है लाना वापस अपनी बेटी को पढ़ाने बैटने ही वाली थी कि वापस से फोन रिंग करता है उसको क्लास्रूम के बाहर से यह वो देखती हैं कि बैनी अंदर बैठा है तो लाना बैनी को दे के काफी डर जाती है और classroom के बाहर ही कुछ सोचने लग जाती हैं जैसे उसको अंदर जाने से उसका डर रोके जा रहा था Lana बैनी से इतनी ज़्यादा डर गई कि उसने reception पे जाके आज के दिन स्कूल से चुटी ही ले ली हैं और वो अपने घर पे चली जाती हैं और अपने husband के साथ time spend करती हैं अगले कुछ दिनों तक Lana school से off ले लेती हैं उसका routine यही रहता हैं कि वो अपने husband के साथ time spend करती हैं वो अपनी daughter को school से pick and drop करती हैं और अपने घर के पास ही लेक के सामने खड़ी होके काफी time spend करती हैं आज लाना अकेली ही एक art gallery में time spent करने के लिए आई है इस modern art के चाहने वाले बहुत कम लोग होते हैं इसलिए art gallery बिल्कुल खाली जैसी है लाना की नजर एक खास art पे चली जाती है और लाना इस art को बहुत ध्यान से देती है तभी उसको ऐसा लगा कि बैनी उसके पीछे आ गया है और वो पीछे मुड़ के देखती है कि सच में ही बैनी वहाँ पे खड़ा है लाना काफी घबरा जाती है और art gallery से बाहर चली जाती है और सीडियों से तेजी से नीचे उतरती है और art gallery के दूसरे room में चली जाती है लेकिन वो देखती है कि यहाँ पर भी बैनी उसके पीछे पीछे आ गया है लाना देखती है कि स्कूल में जो लड़का उसके पीछे पड़ा था अब वो art gallery में भी उसका पीछा नहीं चोड़ रहा है लाना बैनी से इतनी ज़्यादा डर गई है कि वो उसको directly face भी नहीं कर पा रही है और बैनी अपनी ही मस्ती में लीना के पीछे ऐसे चल रहा था जैसे वो कुछ गलत कर ही नहीं रहा लाना आर्ट gallery के एक कौने में जाके खड़ी हो जाती है लेकिन बैनी ठीक अब उसके पास में आके खड़ा हो जाता है लाना कुछ देर तक सोचती है और वो वहाँ से तेजी से जाने लती है लाना अब नीचे के floor पे जा रही है लेकिन वो देखती हैं कि नीचे के floor पे बैनी already पहुँच चुका है और वो भी अब लाना को सर्च कर रहा है लाना इससे order जाती है और अब वो भाग के बापस उपर चली जाती है आना अब तेजी से लिफ्ट की तरफ बढ़ती है और लिफ्ट लेके नीचे जाना चाती है जैसे ही लिफ्ट ओपन होती है लाना जल्दी से लिफ्ट के अंदर चली जाती है लेकिन इससे पहले की लिफ्ट का दर्वाजा बंध हो वहाँ पे बैनी आ जाता है और वो भी लाना को कुछ समझ नहीं आता वो पीछे हो जाती है और कुछ देर बाद में यह दोनों यहां पर लाना की जिन्दगी अजीब कस्म कस्मे उल्जी थी कि उसकी बाड़ी तो अब बैनी को चाती है लेकिन उसकी डिमाग कहता है कि उसकी डॉटर और उसका हस्बेंट उसके लिए सबसे जादा इंपोर्टन्ट है वो कुछ दिनों तक इसी कस्म कस्मे रही कि अब वो क्या करें क्या वो बैनी के साथ ऐसे ही रिलेक्शन बनाती रहें या फिर बैनी से छुटकारा पाने का कोई रस्ता निकालें लाना ने मनी मन एक ऐसा प्लान बनाया जिसे उसकी फैमिली भी सेफ हो जाए और वो बैनी से भी छुटकारा पा सके लाना अब कई दिनों के बाद में वापस स्कूल आई है और उसने अपने दिमाग में ऐसा प्लान बनाया है जिसको एग्जेक्यूट करना है वो स्कूल में चुटी होने के बाद में ओफिस रूम में जाती हैं और चारो तरफ देखती हैं कि कोई है तो नहीं और लाना यहां पर किसी चीज को ढूंड रही होती हैं काफी ढूनने के बाद में लाना को चाबियों का गुच्छा मिल जाता है और इन चाबियों से लाना अब एक एलमीरा खोल रही है। स्कूल में लंच ब्रेक चल रहा होता है तो लाना सभी स्टूडेंट्स के कोट चेक करती हैं और उसमें से बैनी का कोट फाइंड आउट करती हैं और उसमें अपने द्वारा चुराया हुआ पेपर बैनी के कोट के पॉकेट में ढाल देती हैं और चुपचा पहां से चली जा बैनी भी लाना को देखता हैं, वो देखता है कि लाना के चेहरे पे अजीब सा सुकून और अजीब सी स्माइल हैं, लाना आज बहुत खुस हैं क्योंकि उसको बैनी से चुटकारा मिल गया है, एकले दिन लाना और उसका हस्बेंट पिकनिक के लिए घर के पास ही लेक में जा ले जब लाना वापस लेक से अपना मुँ बाहर निकालती हैं, तो वो देखती हैं कि उसका हस्बेंट कहीं नहीं दिखाई दे रहा, वो काफी देर तक इधर उदर नजरे गुमाती हैं, लेकिन उसका हस्बेंट उसको नहीं दिखाई दे रहा है, लाना इस बात से काफी ड लाना को ऐसा लगा कि बैनी वापस आ गया है और उसको सताने लगा है लेकिन तभी वो देखती है कि उसका हस्बेंड लेक से बाहर आ गया है बैनी का डर अभी भी लाना के दिमाग से पुरी तरह से गया नहीं था लाना अगले दिन स्कूल में जाती है और वो देखती है कि ब वाली खुशी अभी है नहीं अभी उसको बड़ा अजीब सा लग रहा है लाना बेनी को क्लासरूम में इमेजिन करती हैं वो उसके साथ बिताय हुए टाइम को भुला नहीं पा रही है बार-बार उसके दिमाग में बेनी आता है बेनी को फिजिकली उसने स्कूल से बाहर निक बुक स्टोर के दूसरे कौने में चली जाती है तो लाना अपनी डॉटर को ढूंडती हैं और काफी देद ढूंटने के बाद में प्시 equis ऑन को अपनी डॉटर वहाँ भुक स्टोर में नहीं मिलती हैं वह परिसान हो जाती और बुक स्टोर के मैनेजर से बात करती हैं और फिर वहाँ पे पुलिस भी आती हैं और ये लोग CCTV फुटेज देखते हैं इस फुटेज में लाना देखती हैं कि बैनी भी खड़ा है जिसको देखे लाना को लगा कि बैनी ने उसकी डॉटर को किड्नेप कर दिया है और बहु लेकिन लाना के लिए ये बात काफी डराने वाली थी कि बैनी इतना खतरनाक है कि वो की डॉटर को को बिना बताए उसके घर पे चोड़ाया है अब लाना को लगा कि बैनी उसको पाने के लिए कुछ भी कर सकता हैं फिजिकली तो लाना भी बैनी से काफी अट्रैक्टिड लेकिन वो मनी मनी ये जानती थी कि ये सब गलत हैं, फिजिकल अट्रक्शन में वो अपनी फैमिली बरबात कर देगी, इसलिए वो किसी तरह से बैनी से चुटकारा पाना चाहती थी, बैनी दिन रात लाना के धिमाग में रहता, उसको सोने नहीं देता, उसको अपने हस्बें लेकर स्कूल जाने की तैयारी कर रहा है, तो लाना भी उसके पीछे पी कार चला दे, बैनी तेजी से स्कूटी चलाता है, तो लाना भी उसके पीछे पीछे अपनी कार की स्पीड बढ़ा देती हैं, जो टर्ण बैनी लेता, वही टर्ण लाना भी लेता, ऐसा लग रहा था कि लाना के इरादे कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं अब वो अपनी जिंदगी और मन में मची हुई उतल भुतल को जैसे हमेशा हमेशा के सांत करना चाहती हैं लाना के चलता हुआ बैनी एक टर्न लेता है और लाना देखती हैं कि आज पास कोई भी वेहिकल नहीं है और बड़ी सुनसान सी जगह होने की वज़े से CCTV केमरा भी नहीं है तो वो बैनी को साइड में से अपनी कार से जोर से टकल मारती हैं जिसकी वज़े से बैनी अब मर जा लाना के मन में बैनी का डर कुछ ऐसा बैठा जिसका अंजाम बैनी के लिए बहुत दुखत हुआ लाना ने पता नहीं सही किया गलत किया उसने अपने मन की बात सुन लिए और इसी के साथ यह मूवी एंड हो जाती है वीडियो को लाइक कीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्रा